थाना सुरीर छेतर इस्तित भगवान देवी इंडियन गैस गोदाम में देर राद चार बदमाशों ने धाबा बोल दिया गोदाम में एक बच्चे के साथ रह रही महीला को बदमाशों ने घैल कर दिया और गैस गोदाम से भठे हुए 57 सिलेंडर चोरी कर बदमाश फरार हो गई आपको बता दें कि देर राद भगवान देवी इंडियन गैस गोदाम में चार बदमाशों ने गैस सिलेंडर चोरी की घटना को अंजाम दिया गोदाम में सो रही एक महिला द्वारा चोरों का विरोत किया गया तो बदमाशों ने महिला के साथ मार्पीट की महिला को गहल कर बदमाश गैस गोदाम से 57 भरे हुए गैस सिलेंडर लेकर फरार हो गई गटना की जानकारी मिलते ही मौके पर इस्तानिय पुलिस और एस्पी देहात महुच गए और गटना इस्तल का निरिक्षण किया वहीं गहल महिला को उप्चार के लिए अस्पतार में भड़ती करवाया गया पुलिस गटना की जाच और शातिर चोरों की तलाश में जुट गई एस्पी देहात ने बताया कि भगवान देवी इंडियन गैस गोदाम में अग्यात चोरों द्वारा गैस सिलेंडरों की चोरी की घटना को अंजाम दिया गया है गटना इस तलका निरिक्षण कर बदमाशों की तलाश की जा रही है गैस गोदाम के अंदर सो रही एक महिला को भी बदमाशों ने घैल कर दिया है जल्द गटना का खुलासा कर बदमाशों को जेल भीटा जाएगा यहां मेरा इसवय है मरेला पर गोदाम है जंडा के पास गैस का गोदाम इंडन गैस का तो आज रात में मेरे चोकीदार एक तो हमारे जो गुत है माभीर सिंग उनकी पतनी और उनका एक बेटा पंद्रह साल का वो यहां सो रहे थे तो रात को करीब दो बजे के करीब चार आदमी आए दिन आदमी ऊपर है जो चोकीदार की रूम में उसके चाट पर तो चार आदमी उपर तीन आदमी उपर चटपे चड़ और इन लोगों को फकड़डिया और उनके जो माविरसिंग पतनी के उंके मुहेर चोटों बू पर हां एक गम्मीरी चोटे आई उनके चो मासों ने लूट पार्ट की खड़ना कारिक है जिसमें कुछ से सिलिंडर ले गए हैं अब इस प्रक्रम में अभी पंजित जा रहा है सीख रही प्रक्रम का प्लासा क्या जाएगा जो में ब्रमुद सुशीद करते हुए अभी तो भी ग्रतारी की जाएगी